आज कुछ नए तरीके से मैंने बनाए चावल के आटे से papad, वो भी बेल के, बिना पॉलीथीन के। सोचिए, बेल के मैंने बनाया और बहुत ही परफेक्ट सी रेसिपी लाई हूँ, बिना फटे और एकदम परफेक्ट से गीचे बने हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा। इनको आप सेक कर भी खा सकते हो और चाहो तो आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हो। वैसे सेक के खाना ज़्यादा हेल्दी रहेगा और एकदम परफेक्ट से सिकते हैं, जलते बिल्कुल भी नहीं है। आप देख पा रहे होंगे कितने अच्छे से ये सिके हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा और आप पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ कढ़ाई उठा ली, इसमें डाल दे रही हूँ मैं एक कप जितना पानी। उसमें डाल देंगे papad खार। तो मैंने एक टीस्पून वाला चम्मच उठाया था, इसको पूरा भरा नहीं है मैंने, थ्री फोर टीस्पून जितनी papad खार मैंने ली है। और जस्ट एक चुटकी ही आपको डालना है बेकिंग सोडा, बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है। नमक भी थ्री फोर टीस्पून जितना ही लेना है, एक चम्मच, लेकिन भरा हुआ नहीं होना चाहिए। थ्री फोर टीस्पून जितना नमक। नमक और papad खार दोनों सेम क्वांटिटी रहेगी। यहाँ पे मैं आधा चम्मच जीरा ले रही हूँ और इसमें ना ये वाला जो पानी है, गर्म पानी ना, ये वाला डाल के इसको थोड़ी देर सोक कर लेंगे, साइड में रख देंगे। और पानी में जैसे उबाल आ जाए ना तो गैस को आप ऑफ़ कर लीजिएगा। ये गर्म पानी जो है ना, इसी से हम आटा गूंदेंगे। और यहाँ पे जीरा सोक अच्छे से हो चुका है, सॉफ्ट हो गया है, तो मैं इसको थोड़ा सा कूट ले रही हूँ, हल्का सा दरदरा कूटा हुआ रखना है। यहाँ ले रही हूँ मैं एक कप चावल का आटा। जितना हमने पानी लिया था ना उतना ही हमको चावल का आटा लेना है। इसमें ये जीरा डाल देंगे जो हमने थोड़ा सा कूट लिया था। अब जो पानी हमने उबाल के रखा था ना, बस उसी में ही ये आटा गूंद के रेडी करना है। आप सोच रहे हो कि पूनम इस तरह से तो गीचे बनते ही नहीं है, आटे को तो पकाना पड़ता है कढ़ाई में डाल के। तो ये तरीका ना कुछ डिफरेंट सा है, वीडियो को इसलिए मैं बोल रही हूँ पूरा ज़रूर से देखिएगा। परफेक्ट रेसिपी लाई हूँ, मतलब आप पहली बार गीचा बना रहे हो ना तो बिल्कुल फटेगा नहीं, नहीं तो हम इतनी मेहनत करते हैं और गीचा अगर फट जाता है सूखते वक्त तो बहुत ही इरिटेशन होता है, मतलब गुस्सा आता है कि यार कौन सी कमी रह गई हमसे जिसकी वजह से गीचे फट रहे हैं। तो ये एकदम परफेक्ट रेसिपी है। देखिए मैंने आटा गूंद लिया, जितना पानी लगा हल्का सा घी लगा के इसको मैंने मसल लिया। अब ना इसकी मैं बड़ी बड़ी सी लोइयाँ तोड़ रही हूँ, मतलब इतने आटे में से ना चार लोइयाँ बड़ी सी मैंने तोड़ ली है। अब इसको ना टिक्की का शेप दे देना है हमें और कुछ सेंटर में आप होल कर लीजिएगा, मेदू वड़ा जैसे रहता है ना, बस उस तरह से आप इसका शेप बना लीजिएगा। अब हम क्या करेंगे ना, इसको ना उबालेंगे, स्टीम नहीं करेंगे। स्टीम करना तो नॉर्मल बात है, मैं आज इसको ना बॉईल करने वाली हूँ, तो एकदम अलग सा तरीका है ये। आप भी इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जो थोड़ा पानी बचा है ना, इसी में और पानी हम डाल देंगे, लगभग डेढ़ पौने दो ग्लास जितना पानी मैंने इसमें और डाल दिया। मतलब पानी अंदाज़न आप डालिएगा, जितने में आपकी जो टिक्कियाँ है ना वो अच्छे से डूब जाए उतना आपको पानी इसमें लेना है। पानी जब उबलने लग जाए ना अच्छी तरह से, उसके बाद धीरे धीरे करके आराम से ये टिक्कियाँ आप डालिएगा।
फटाक से चारों मत डाल दीजिएगा, नहीं तो पानी का जो टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा, जिसकी वजह से ये बिखर भी सकता है। उस बात का ध्यान दीजिएगा। अच्छे से बॉईल करने के बाद एक एक डालती जाएगा और 12 मिनट इसे आपको पकाना है। पाँच मिनट के बाद इसको टर्न कर लीजिएगा और आप मीडियम फ्लेम पे आपको पकाना है, बिल्कुल धीमे पे नहीं पकाना है, ना ही बहुत ज़्यादा तेज़ आँच पे। आँच को मीडियम रखिएगा और पूरा 12 मिनट मैंने इसको पकाया था और 12 मिनट के बाद आप देखोगे ना ये अच्छे खासे फूल चुके हैं। मेदू वड़े जो दिख रहे हैं ना आपको, ये फूल चुके हैं, इनका कलर भी आपको चेंज दिखेगा। तो बस इसको निकाल देना है प्लेट में, तो चारों निकाल देंगे। और अब एक मैंने कटोरी ली है, थोड़ा सा घी लगा दिया ताकि मैं इसको ना अच्छे से मसल सकूँ, क्योंकि ये बहुत गर्म है और गरम गरम ही आपको इनको मसलना है। ऐसे नहीं आप छोड़ दो, ठंडा करने के बाद आप आटा गूंदो, ठंडा करके तो बिल्कुल नहीं गूंदना है, गरम गरम ही इसका आटा आपको तैयार करना है। अच्छे से मसल दें। उसके बाद आप हाथों से चाहे तो आप मसलें, जैसे कि मैं मसल रही हूँ, हाथों में थोड़ा सा आप घी अप्लाई कर लो और थोड़ा थोड़ा गर्म तो लगेगा ही, गर्म आटा है तो थोड़ा चटका तो लगता ही है हाथ में, बट धीरे धीरे हल्का सा ये नॉर्मल होता जाता है मसलते मसलते। तो आप दो मिनट बहुत अच्छे से इसको मसल लें, तो ये मसलना भी बहुत ज़रूरी है। तो आज ना कुछ अलग तरीके से मैं बना रही हूँ और ये जो टिप्स ट्रिक छोटी छोटी मैं आपको बता रही हूँ ये ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। बस दो मिनट मसलने के बाद इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे, मतलब जितना गीचे की आपको साइज़ चाहिए ना उतनी लोइयाँ आप तोड़ लें। और फिर चलिए मैं आपको बेल के दिखाती हूँ। मतलब सबको रहता है ना कि पॉलीथीन की शीट रखना है, उसके ऊपर ही आपको बेलना रहता है, नहीं तो वो चिपकेगा। ये ना बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। आप इमेजिन कीजिए जिस तरह नॉर्मल हम papad बनाते हैं ना उड़द दाल वाले, उसी तरह से मैं इसको भी बेल पा रही हूँ बिना चिपके। आप देख पा रहे होंगे चकले बेलन से ही बिल्कुल भी आटा जो है चिपक नहीं रहा है और मुझे कोई सूखा आटा लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी यहाँ पे। बहुत ही परफेक्टली बेल पा रही हूँ मैं इसे। तो आप भी इस तरीके से ये गीचे बनाओगे ना एकदम परफेक्ट बनेंगे, ना फटेंगे और ना ही आपको बेलने में भी दिक्कत होगी। और इसको बढ़िया से खींच खींच के स्ट्रेच करते हुए आप बेलेगा, कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी नहीं फटेगा। अब बहुत आराम से मतलब इसको खींच खींच के बेल पाओगे। खींचिया है मतलब खींच खींच के बेलना है, तभी इसका नाम ही खींचिया है। <laughs> एक्चुअल में खींचिया यही है, खींच खींच के बेलो। और मैंने इसको बालकनी में अच्छी खासी धूप थी तो मैं धूप में सुखा लेती हूँ ताकि फटाफट से सूख जाए। पर थोड़ी हवा भी चल रही थी, इसकी वजह से ना कुछ गीचे जो है ना मेरे थोड़े से फोल्ड हो गए, चद्दर ऐसे फोल्ड हो जा रही थी और अच्छे बने गीचे, सूख भी गए। एक्चुअली दो घंटे बाद मैं देखा तो एकदम सूख गए थे, हार्ड हो गए थे, पूरी तरह से सूख चुके थे गीचे जल्दी धूप में। आप चाहो तो पंखे की हवा में भी सुखा सकते हो, बट धूप में बहुत जल्दी सूख जाते हो। और मैं इसको सेक के आपको बता रही हूँ, मतलब गैस पे आप सेक के खा सकते हो इसे, और बहुत ही बढ़िया था खाने में। मेरे हस्बैंड को ना घीचे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो उन्होंने कहा इतने थोड़े से क्यों बनाए, और ज़्यादा बना लेती। मैं कहा चलो यार वीडियो शो दिखाना था आपको तो इसलिए मैंने एक कप यूज़ करके बनाया, नहीं तो मैं और बनाऊंगी अभी। तो आप फ्राई करके भी इसको खा सकते हो। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।